जो गाइस कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे हों गें एक उन नई वीडियो में आप लोग का स्वागत है मैं दिखाने वाला हूं आज 5 इंच का सब बूफर की टेस्टिंग यह देख सकते हैं आप 5 इंच का सब बूफर है इसकी मैं टेस्टिंग करने वाला हूं विट क्लास्टि ऑडियो बोट 44 का मेरा ऑडियो बोट है उसके साथ मैं इसकी टेस्टिंग करूँ है यह 5 इंच का सब बूफर है 15 इंच का बूट का है ओके तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करें मैं अपनी सेटप की और लेके चलता हूं और वीडियो को यह 44 का बोट 5 इंच का सब बूफर में कितना हेवी साउंड देता है और कितना बेस देता है बहुत ही जवर्दस होने वालय वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वालय टेस्टिंग तो चलिए बिना time waste करें शुरू करते हैं fitting करते हैं तो गाई सब buffer fitting के लिए हमें चीए ये वाला pin आप देख सकते हो जो dishों में केवलों में लगता है इसका नाम मेरे को exactly पता नहीं है ये वाला pin चीए जो कि ये देखिए ये sub buffer pin के तका यहां fit हो जाता है ये pin मैंने लिया ये दो जो आप देख रहे हो wire प्लस माइनस का इसके साथ हम buffer के fitting करेंगे ये देख सकते हो मैंने इधर की fitting कर दी मैंने प्लस इसके साथ ये जोड़ेंगे फिर हम start करेंगे ये है मेरा cable इसके साथ मैं direct power supply देता हूँ यहां से और यहां से direct मैं power supply देके उसके बाद मैं on करता हूँ फिर गाना बजा के मैं दिखाता हूँ testing में वाइस आप लोग देख सकते हो यहां पर power supply मैंने दे दिया यहां पर power का light भी जल गया बूफर भी connect कर दिया यह देख सकते हो कुछ इस type का मैंने connect किया है अभी मैंने tape वगरे कुछ लगाया नहीं अभी थोड़ा सा दूर दूर रखा है जब पहले proper work करेगा उसके बाद मैं tape लगा के fitting कर दूँग यह देख सकते हो आप यह 5 इंच का subwoofer है अब मैं करता हूँ मैंने प्रॉपर सही तरीके से मैंने connect कर दिया सब कुछ आप देख सकते हो इधर भी मैंने fitting कर दिया यहाँ पर थोड़ा सा लूज वगेरा था इस वहीं से मैंने fitting कर दिया अच्छे से यहाँ पर पावर वगेरा सब कुछ आ गया अब मैं करता हूँ कि टेस्टिंग अब देख लो कैसे किस तरीके से बजरा बहुत ही जवर्दस कॉलिटी का बजरा है ज्यादा नहीं 55 वर्ट का था तो ज्यादा उसी साफ से आवाज नहीं देगा इसके लिए अगर आपको है तो काईस आप लोग ने देख लिए टेस्टिंग मैंने करके दिखा थी 55 वर्ड का था यह हमारा सब बूफर पांच इंच का क्लास डी का एंप्रिफायर बोड था बहुत ही जवर्दस बोड तो बहुत जवर्दस था लेकिन हमारा बूफर बहुत चोटा था इस वैसे दमा आप से ठीक ठाक है नॉर्मल एक छोटे से रूम के लिए बैस्ट है बात बाकी और जान करें के लिए लाइक और सस्क्राइब करें मेरी चैनल को और कमेंट करके बताए नेक्स वीडियो किसकी बनाओ और भी वीडियो आती रहेगी आज के लिए भाई धन्यवाद अब मैं म